बीजीपी नेता गोपिनात मुंडे को चुनाव आयोग ने नोटिस जारी किया है आयोग ने मुंडे से इसका जवाब 20 दिनों में मांगा है माना जा रहा है कि आयोग अगर मुंडे की बात से संतुष्ट नहीं हुआ उनकी संसत की सजस्टा भी खत्म कर सकता है तीन दिन पहले मुंडे का ये भाष्ण अब उनके लिए आफ़त बन गया है मुंबल में किताब विमोचन के दौरान मुंडे ने कहा था कि साल 2009 के चुनाव में उन्होंने 8 करोड रुपे खर्च किये बात चुनाव आयों के कान में पहुँची 48 घंटे के भीतर मुंडे को नोटिस मिल गया आयोग ने मुंडे से पूछा है कि चुनाव आचार नियम 1961 के तहट क्यों आपके खिलाफ कारवाई की जाए आपने अपना चुनाव ये खर्च ठीक ठीक नहीं बताया इसके लिए आपको क्यों ना आयोग ये करार दिया जाए आप 20 दिनों के भीतर इसका जवाब दे गोपिनाथ मुंडे महराश्ट्रे के बीट से सांसत है साल 2009 में चुनाव खर्च की सीमा 25 लाख रुपई थी चुनाव आयोग ने अपने नोटिस में कहा कि मुंडे ने बर्च 2009 में जो चुनावी खर्च बताया वो महज 19,36,922 रुपई है सूत्रों के मुताबिक चुनाव आयोग ने मुंडे के भाशन की सीजी ले ली है नोटिस तयार करने से पहले नकल तयार कर ली गई है इससे पहली कॉंग्रिस नी सीधे सीधे मुंडे की संसथ सदस्था खत्म करने की मांग की मुंडे जी जो बीड के संसथ है भारतिय जिंता पाती के उन्होंने स्विकार किया है कि पिछले लोकसभा चुड़ाओं में उनका खर्च आग 8 करोड रुपे था अर्थात 15 लाक रुपे की तुलना में लगबग 7,7,7 पौने 8 करोड रुपे जादा उन्होंने खर्च किया है तो निशी तोर पर डिस्क्वालिफिकेशन का केश बनता है मैं निर्वाचन आयोग से अनुरोथ करूँगा कि गोपिनात मुंडे को बुला कर उनके बयान की जाच करके वो निर्वाचन ले और डिस्क्वालिफाई करें अगर उन्हें ने हलफ नामा दाखिल दग किया है और उस हलफ नामे में ये कहा है कि उनका खर्चा 25 लाक से कम रहा है या जो भी रहा है और वो सार्वजेनिक तोर पे कहते हैं कि हमने 7-8 करोड रुपया खर्च किया है तो इसमें जो विरोधा भास है इसका वो स्पश्टी करन दें ये देश के लिए भी उचित रहेगा और चुनाव आयोग का तो ये की जुम्मेबारी बनती है पाजी की सीनियर लीजर फसे तो बीजेपी बचाव में कूद पड़ी समाजवादी पाजी ने मुंडे को सौपी सदी सच ठहरा दिया सब्सक्राइब को सुधार करना चाहिए और चुनाव का पूरा कर्च आपने पर वहन करने चाहिए कि सब्सक्राइब करने का दिखारा है कल तक मुंडे के बयान पर सियासी घमासान मचा था लेकिन अब चुनाव आयोग ने नोटिस थमा दिया है 20 दिन में अगर इसका सटीक जवाब नहीं दिया तो मुंडे के हाज से MP की कोरसी निकल सकती है मुंबई सी अभिशेख शर्मा की रेपोर्ट